और मोदी 3.0 सरकार के 100 दिन पूरे हो रहे हैं और इन 100 दिनों में सरकार ने क्या कुछ अचीव किया, क्या कुछ माइलस्टोन्स रहे, उस पर एक निगाह मुझे लगता है कि ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए हमने मोटे अक्षरों में, बड़े फॉन्ट में वो क्या कुछ अचीवमेंट्स हुए हैं, क्या कुछ काम किए गए 100 दिनों में, उसकी एक झलक आपके सामने में। मोदी 3.1 के 100 दिन के बड़े फैसले, प्रधानमंत्री आवास योजना, सबके लिए आवास हो, इसके लिए शहरी गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों के लिए 1 करोड़ आवास बनाने की बात की गई थी, उस पर लगातार काम चल रहा है। योजना के तहत 3 करोड़ ग्रामीण और शहरी घरों के निर्माण के लिए सहायता राशि सरकार ने देने की घोषणा की है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सबको अपना एक घर मिले। उसके बाद खरीफ फसलों के लिए जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है एमएसपी, उसको मंजूरी दी गई। विपणन सत्र 2024-25 के लिए खरीफ जो फसलें हैं उनको बढ़ाया गया और सबसे अधिक जो वृद्धि है वो दिलहन, तिलहन और दालों के दामों में किए गए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को इसका फायदा हो सके। और पिछले वर्ष की तुलना में सबसे अधिक जो एमएसपी है, सबसे अधिक वृद्धि वो इन्हीं तिलहन और दलहन के दामों में की गई। बढ़ेंगे आगे, क्या कुछ और फैसले लिए गए? अब देखिए, लखपति दीदी बहुत ही महत्वपूर्ण ये योजना, 100 दिनों में 11 लाख लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य तय किया गया और इसको हमने अचीव भी किया है 100 दिनों में। अब तक 15 लाख लखपति दीदियां बनी हैं और ये लगातार समाज की मुख्य धारा में शामिल होकर आगे बढ़ रही हैं। इनका आर्थिक तौर पर सशक्तिकरण हो रहा है। PM Modi ने 109 किस्मों के बीज जारी किए हैं, ये किसानों की बात हो रही है। प्रधानमंत्री ने 61 फसलों की 109 किस्में जारी की हैं ताकि जो प्रोडक्शन है वो बढ़ सके। 34 फसलें बाजरा है, इसमें पशु चारा है, तिलहन है, दलहन है और 27 जो है वो बागवानी की फसलें हैं। तो इस तरह से चौंसठ किस्में जो अलग अलग प्रजातियों की है उसको प्रधानमंत्री ने जारी करने का काम किया है। अगली बात करें किसान सम्मान निधि, बहुत ही महत्वपूर्ण निधि और बहुत ही महत्वपूर्ण योजना। इस निधि के तहत सत्रहवीं किस्त अब से कुछ देर कुछ दिनों पहले जारी की गई। हम जानते हैं कि छह हजार रुपए इसमें सरकार की तरफ से जो सालाना है वो दिया जाता है। 9.3 यानी कि 9 करोड़ से ज्यादा किसानों को, और देखिए ये महत्वपूर्ण आंकड़ा है, बीस हजार करोड़ रुपए की राशि जारी की जा चुकी है। ये अपने आप में जो किसान भाई हमारे हैं वो किस तरह से आर्थिक तौर पर सशक्त हो, सशक्त हो सके, इसकी ये एक बानगी है। ये 100 दिनों की बात हो रही है। युवाओं के रोजगार की दिशा में एक बहुत ही बड़ा कदम लिया गया। क्या लिया गया? तो भारत की जो शीर्ष कंपनियां हैं उनमें 5 साल में 1 करोड़ युवाओं को कौशल प्रशिक्षण देने का काम किया जाएगा। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला लिया गया। 1 करोड़ युवाओं को जो बड़ी कंपनियां हैं उनमें कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। पांच हजार रुपए मासिक मानदेय दिया जाएगा और उसके साथ ही 12 महीने की प्रधानमंत्री पीएम इंटर्नशिप भी उन्हें करवाई जाएगी इन तमाम बड़ी कंपनियों में। ये युवाओं के लिए, तो युवाओं की बात हो, किसानों की बात हो, महिलाओं की बात हो, सभी के लिए कुछ ना कुछ इस 100 दिनों में किया गया और बाकी 10 सालों में तो किया ही गया।
उसके बाद है यूपीएस, यूनिफाइड पेंशन स्कीम को मंजूरी दी गई। सरकारी कर्मचारियों के लिए इस स्कीम को मंजूरी दी गई है। यूपीएस आपने तमाम अखबारों के जरिए, चैनलों के जरिए समझा होगा, जाना होगा ये क्या कुछ है यूपीएस। तेईस लाख जो केंद्रीय कर्मचारी, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज हैं, कहा जा रहा है कि इससे उनको डायरेक्ट तौर पर बेनिफिट होगा यूपीएस के जरिए, यूनिफाइड जो पेंशन स्कीम है उसके जरिए इसका फायदा होगा। तो ये कुछ अहम फैसले इन सौ दिनों में लिए गए। बढ़ेंगे आगे, रोकेंगे बहुत ही छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए DDNews.